नमस्कार मैं नीरज कुमार बेसी बायो टेकनलोजी मरवाडी कॉलेज से कर रहा हूं और मैं अभी सक्रिय हूं मरवाडी कॉलेज एनेसेस यूनिट में जो की राची उनिवर्सिटी एनेसेस कहीं सा है और जैसे कि मैं आप सबों के सामने आया हूं कि अभी कोरोना वाइरस का म हमारी चल रही है आप सभी जानते हैं पूरा विश्व इसमें परेसान है आप जानते हैं कि भारत का रेंकिंग सो से भी कम है इस स्वास्त व्यवस्ता में लेकिन फिर भी भारत में अभी बहुत नियंतरण में है ये ऐसा बिमारी है जो तुरंत फैलने वाला है एक को हो गया तो बहुत सारे को हो सकता है इसका इक ही उपा है बचने का वो है लोकडॉन का पालन करना 28 दिन तक आप घर पे ही रहें जैसा कि परधान मंपरी रजीव ने बोला है कि 28 दिन तक घर में रहें जिसосто yesterday अपने आप को बचा सकते हैं अपने गाओं को बचा सकते हैं अपने राए जी को बचा सकते आप जानते हैं कि ये एक ऐसा महमारी है जो तुरंत फैलता है आप अगर अभी आप इस पे कदम नहीं उठाते हैं तो हमारा देश 20 साल पीछे जा सकता है आपके पास एक बहुत ही अच्छा मोका है कि आप इससे बच सकते हैं और जैसे कि मैं पीछे आप देख रहे होंगे ये मेरे मेडल्स और कटिंग से पेपर कटिंग से हैं मैं helping and rising star का coordinator भी हूँ और मैंने यहां के गाओं के सारे बच्चों को भी यहीं बताया है कि आप घर पे रहें सुरक्षित रहें और घर वालों को भी awareness फेला है मरवारी कोलेजी का हमेशा awareness में ध्यान दिया हुआ है यहां के जितने भी volunteers NSS का अभी तक हम लोग प्रचार digitally कर रहें घर पे रहें सुरक्षित रहें और जानते हैं कि आप ऐसा सत्रू है हमारा जिसके खिलाफ हम लोग लड़ रहे हैं जो दिखता नहीं है वो दिखेगा नहीं डायेट आपके अंदर आ जाएगा और आपको हान कर देगा आप उससे एकी चीज से बच सकते हैं लोगडान का पालन किजिए अगर आप पालन नहीं करते हैं तो प्रसासन कड़ा से कड़ा करवाई करेगा ही लेकिन अगर हम सबसBER हैं तो इस बिमारी से हम बच सकते हैं ये इतना खतरनाख है फिर भी हम देश के सामने एक एकता का परमान ला सकते हैं कि सब में मिलकर किस तरह से इस महमारी से आगे निकला और दुनिया में अपना कायम जारक कर सकते हैं यह हमी लोग के उपर हैं, आप सब को मिलके इस पालन करना है, stay at home, अच्छा से रहें, स्वस्तर हैं, जहिन!